Hello everyone, welcome back our YouTube channel Destiny Commerce Academy. देखिए आज का जो अपना टॉपिक है वो हम पढ़ रहे हैं demand analysis, इनके law of demand के बारे में हम जानेंगे। तो demand क्या होता है, फिर उसको कैसे एनालाइज किया जाता है, इसकी स्टडी करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि demand ही क्या है। तो demand से पहले स्टेप वन पे आता है डिजायर। डिजायर क्या होती है? जस्ट ए विशफुल थिंकिंग। जो आपने सोचा है कि मेरे को तो ना मर्सिडीज कार लेनी है लेकिन आपके पास पैसे नहीं है, वो सिर्फ आपकी क्या कहलाएगी? डिजायर कहलाएगी। सेकंड नंबर पे आता है वांट्स, कि आपके पास पैसे तो हैं लेकिन आप वो चीज़ खरीदना नहीं चाहते, उसको क्या बोलते हैं? वांट्स। और थर्ड नंबर पे आता है demand. ठीक है, demand का मतलब क्या हो गया यहाँ पर कि आपके पास पैसे भी हैं और आप उस चीज़ को वांट खरीदना भी चाहते हो, तो उसको क्या बोलते हैं? demand. यानी कि अगर सिर्फ पैसे हैं, खरीदना नहीं चाहते तो वांट्स, सिर्फ खरीदना चाहते हो पैसे नहीं है तो डिजायर, अगर दोनों चीज़ हैं तो demand कहलाता है। हो जाएगा ना याद। फिर आता है demand के बारे में। तो demand क्या है? क्वांटिटी, क्वांटिटी है जो बायर जो है वो विलिंग होता है खरीद। देखो पहली बात है कि जो हम demand की बात करते हैं वो फ्यूचर के रिगार्डिंग हम बात लेके चलते हैं कि विलिंग हो गए आप, एबल हो गए खरीदने के, ठीक है, इंटेंडेड टू परचेज, क्या आप फ्यूचर में खरीदना चाहते हो, उसके रिगार्डिंग हम बात कर रहे हैं सारा का सारा। ठीक है, तो ये विलिंग है बायर खरीदने के लिए डिफरेंट अल्टरनेट प्राइस पर एक गिवन टाइम पीरियड में गिवन क्वांटिटी को लेकर। ठीक है, फिर आता है characteristics of demand, law of demand. अब law of demand की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं? फर्स्ट वन देखिए क्या दे रखा है। फर्स्ट वन आपका inverse relationship in the price and quantity demanded. Like मैं यहाँ पर बना देता हूँ, ये demand हो गया आपका। ठीक है, अगर प्राइस कम रखते हैं, दस रुपये रखते हैं तो demand ज़्यादा हो जाएगी। मान लें कि यहाँ पर लिख देता हूँ पचास क्वांटिटी, और अगर हम प्राइस को बढ़ाकर दस की बजाय बीस कर देते हैं तो आपकी demand कम होकर कितनी हो जाएगी? पच्चीस हो जाएगी। कहने का मतलब है कि प्राइस बढ़ा, demand कम। इसी तरह अगर बीस से दस प्राइस कम करेंगे तो demand बढ़ जाएगी। तो क्या रिलेशन होता है? इनवर्स रिलेशनशिप होता है, पहला पॉइंट। दूसरा, प्राइस जो हो वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, demand जो हो वो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। ठीक है, कैसे लिखते हैं आपको याद हो तो जो नेक्स्ट लेसन मैं आपको करवाऊंगा, quantity demanded divide by change in या percentage change in quantity demanded divide by percentage change in price. तो जो ऊपर लिखते हैं ना वो हमेशा डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। क्या होता है? डिपेंडेंट होता है। किस पे? नीचे वाले पर। और जो नीचे लिखते हैं वो इंडिपेंडेंट होता है। क्या होता है वो? इंडिपेंडेंट होता है वेरिएबल, घटक बोल लो आप चाहे। ठीक है, तो इससे आपको याद रह जाएगा। एक बार पेपर में क्वेश्चन यहीं से भी आया है कि प्राइस का इफेक्ट demand पर पड़ता है या demand का इफेक्ट प्राइस पर, तो आप बोलोगे कि प्राइस का इफेक्ट demand पर पड़ता है। ठीक है ना, डिपेंडेंट है ना ये तो, यानी कि एक चीज होगी तभी demand होगा ना, तभी उसमें दूसरी में डिपेंडेंट में चेंज होगा। तो प्राइस में चेंज होनी यानी कि effect of price on demand, demand ये आपको याद रखना है।
ठीक है। नेक्स्ट वन आता है third, other thing being remain same. Other thing क्या होता है, जैसे कंज्यूमर की इनकम में चेंज होना, रिलेटेड गुड्स में चेंज होना, ठीक, कंज्यूमर के, अ, एक्सपेक्टेशन में चेंज होना, एडवर्टाइजमेंट के कारणों से, बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो एक demand पर इफेक्ट पड़ते हैं। उन सबको क्या मानना है, कांस्टेंट मानना है जब आप demand का और प्राइस का लिंक शो करते हो। तो इसलिए इसको क्या बोला जाता है, other thing being remain same बोल सकते हो आप, अदर थिंग बीइंग कांस्टेंट बोल सकते हो, या फिर सेरिटेरस पेरिबस बोलते हैं, ठीक है, सेट्रिस पेरिबस, ठीक है। इसका मतलब भी होता है अदर थिंग्स रिमेन सेम। ये वर्ड पूछा गया है तो आपको ये भी याद रखना है। यहाँ से, यहाँ से दो तीन क्वेश्चन आने के चांसेस है। <clears throat> रिलेटेड विद टाइम, कि इसका जो रिलेशन होता है एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम से होता है। हो सकता है एक दिन के लिए, हो सकता है एक महीने के लिए, हो सकता है एक साल के लिए हो। डायरेक्शन ऑफ चेंज, यानी कि इससे क्या पता चलता है, डायरेक्शन का पता चलता है। देखो जो अपना है ना demand analysis वाला टॉपिक, खासकर law of demand, इसमें है ना हमें एक तो डायरेक्शन का पता चलता है। किसका पता चलता है, डायरेक्शन ऑफ चेंज, यानी कि किस डायरेक्शन में, यानी कि प्राइस के बढ़ने से demand क्या हुई, कम, प्राइस के बढ़ने से demand क्या हुई, कम, ये पता चलता है डायरेक्शन। लेकिन इससे डिग्री का पता नहीं चलता। किसका पता चलता, डिग्री का पता नहीं चलता। डिग्री मतलब कितने परसेंटेज में, मान लीजिए मैंने बोला दस परसेंट प्राइस बढ़ेगा, demand में कितने परसेंट चेंज हुआ, ये law of demand नहीं बताता, ये इलास्टिसिटी ऑफ demand बताएगा, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। तो इस टॉपिक में आप क्या बोलोगे law of demand में, कि सिर्फ सिर्फ डायरेक्शन का पता चलता है, डायरेक्शन ऑफ चेंज का। और जो law of demand है ये आपका, आप बोल सकते हो क्वालिटेटिव फिनोमिना है। क्या है, क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव यहाँ लिख देता हूँ मैं, ये जो है वो क्या है, क्वालिटेटिव स्टेटमेंट है या फिनोमिना है, आयाम बोल सकते हो आप, ठीक है ना, यानी क्वांटिटेटिव नहीं है, क्वालिटेटिव है। तो ये डायरेक्शन को शो करता है और क्वालिटेटिव, दोनों चीज़ याद रह जाएगी ना आपको, ये ध्यान रखना है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट पढ़ते हैं आइए। इसके बाद हम बात करते हैं, देखो यहाँ से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन एक बार क्या पूछा गया कि फ्लोर प्राइस और सीलिंग प्राइस, यानी कि pricefloor या फिर priceceiling के बारे में पूछा गया था। अगर देखिए, अगर सप्लाई ज़्यादा है demand से तो उसको तो हम बोलते हैं pricefloor. क्या बोलते हैं, pricefloor. और अगर demand ज़्यादा है सप्लाई से तो उसको बोलते हैं priceceiling. क्या बोलते हैं, priceceiling. आप ये याद रखना, वैसे दोनों एस्पेक्ट दिए गए हैं इसके, लेकिन आप इसको याद रखना, ठीक है। तो जो pricefloor होता है ये क्या होता है, इक्विलिब्रियम से अबो होता है। यहाँ पर क्या लिखेंगे, अबो इक्विलिब्रियम प्राइस। और जो priceceiling होता है वो क्या होता है, बिलो ठीक है, इक्विलिब्रियम, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, देखो ये मैं बना के दिखाता हूँ आपको अलग से। <clears throat> तो जैसे जैसे देखिए यहाँ पर दिया गया है, एक्सप्लेन करके दे रखे क्या, एक चार्ट बना देता हूँ यहाँ पर। ये देखो सप्लाई का हो जाएगा यहाँ पर और ये demand का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? Demand का, सप्लाई और demand के रिगार्डिंग हो। ठीक है, ये इक्विलिब्रियम प्राइस हो गया, जहाँ पर demand एंड सप्लाई क्या होती है, बराबर होती है, वहाँ पर प्राइस डिसाइड, ये प्राइस की लाइन होगी। किसकी लाइन होगी? प्राइस की, आप बोल सकते हो। तो यहाँ से यहाँ पर ज़्यादा क्या है, देखो सप्लाई वाली लाइन ज़्यादा है तो हम बोलेंगे सप्लाई ज़्यादा किससे, demand से। सप्लाई ज़्यादा किससे, demand से। और यहाँ पर demand ज़्यादा सप्लाई से तो हम बोलेंगे demand ज़्यादा सप्लाई से। अगर मैं सिर्फ एक ही एस्पेक्ट लेके चलता हूँ, क्या एस्पेक्ट लेके चलते हैं, सप्लाई को, तो आप बोलोगे ये ठीक है, वैसे आप लिख लेना चाहिए। यहाँ पर क्या बोलोगे आप, यहाँ पर आप बोलोगे सर प्लस ऑफ सप्लाई, कि सर सप्लाई ज़्यादा है। और यहाँ पर क्या बोलोगे, शॉर्टेज, शॉर्टेज ऑफ सप्लाई, यहाँ पर सप्लाई की कमी है। तो इसको तो बोलते हैं हम pricefloor. क्या बोलते हैं, pricefloor, अभी बताया था ना पीछे। और इसको क्या बोलेंगे, priceceiling. क्या बोलेंगे, priceceiling. ठीक है, यहाँ पर लिख देते हैं priceceiling. ओके, देखिए क्या कुछ बोला गया अभी, तो वैसे याद रख लेना आप लोग, demand सप्लाई। ठीक है, पहले इसके बारे में बात करते हैं, pricefloor के बारे में। pricefloor क्या है, एक मिनिमम प्राइस है, इसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी बोलते हैं। किसको बोलते हैं, pricefloor या फ्लोर प्राइस को मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी बोलते हैं। ये आप यहाँ से याद रखने के लिए क्या है, जो किसान है उसका मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है ना उसकी फसल के रिगार्डिंग, तो सरकार ये चाहती है कि जो प्रोड्यूसर सेलर यानी कौन है, किसान के बारे में बात कर रहे हैं, कौन सी गुड्स के लिए होता है ये, जो वो कमोडिटी जो नेसेसिटी की होती है, जो समाज में हर वर्ग यूज करता है, उसके रिगार्डिंग हम बात कर सकते हैं। तो जो किसान है उसको एक प्राइस मिलना चाहिए, उचित प्राइस मिलना चाहिए। तो उसके रिगार्डिंग क्या करते हैं सरकार, ये एक pricefloor की इतना मान ले कि हमने बोल दिया कि दो हज़ार रुपये क्विंटल गेहूँ लेंगे ही लेंगे, तो ये क्या कर दिया, एक प्राइस फिक्स कर दिया गवर्नमेंट ने। ठीक है, इसका यूज कहाँ पर किया जाता है, वही government maintain buffer stock of emergency, emergency के लिए स्टॉक रखने के लिए ऐसा हो सकता है, या एक्सपोर्ट करने के लिए ऐसा किया जा सकता है, या कमोडिटी गल्ट यानी कि मीन्स एक्सेस सप्लाई के लिए। तो ये वर्डिंग याद रखने अपने को सारे के सारे, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट अपना। ठीक है, इसको इस लेसन से क्वेश्चन हर बार ही आता है। नेक्स्ट वन क्या दिया गया है, नेक्स्ट वन दिया गया priceceiling. अभी मैंने बताया बिलो द इक्विलिब्रियम प्राइस होता है, क्या होता है सर, यहाँ पर होता है क्या, priceceiling. आप यहाँ बोल सकते हो कहीं भी प्राइस सीलिंग, यानी कि अपर लिमिट, मैक्सिमम, सीलिंग का मैक्सिमम रिप्रेजेंट करता है, फ्लोर मिनिमम को रिप्रेजेंट करता है। ऐसे भी आपको याद हो जाएगा। यानी कि इसके अंदर क्या होता है, जो दुकानदार होता है उसका प्राइस है, सरकार क्या करती है भाई इससे ज़्यादा प्राइस आपको, इससे ज़्यादा प्राइस पर नहीं बेचना माल, ठीक है। जैसे अगर मान लिया ये प्राइस हो गया भाई, देखिए मार्केट में चल रहा है कोई चीज़ बिक रही है सौ रुपये की और सरकार ने बोल दिया कि आपको इसका रेट रखना है अस्सी, क्या रखना है, अस्सी रेट रखना है, तो क्या करेंगे? <clears throat> अब मार्केट में तो सौ रुपये है, इसका रेट अस्सी चल रहा है, तो इस कंडीशन में क्या है बोलो, ब्लैक मार्केटिंग होगी नहीं होगी? हाँ जी बिल्कुल ब्लैक मार्केटिंग होगी। और अगर मान लिया कि कोई प्रोड्यूसर था जिसको पता भी मेरा माल सौ रुपये में बिक रहा है, सरकार के कारण अस्सी में बेच रहा है, तो क्या करेगा प्रोड्यूसर, क्वालिटी का क्या कर देगा, क्वालिटी को डाउन कर देगा, ठीक है, या फिर क्या बोल देगा, या ब्लैक मार्केटिंग कर लेगा आप बोल सकते हैं, या बोल देगा कि मेरे पास सामान है ही नहीं, ठीक है। मान लिया कि गैस सिलेंडर का लगा लो, हज़ार रुपये रेट चल रहा है, सरकार बोलती है आठ सौ में ही देना है, तो क्या करेंगे प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर क्या करेगा, ब्लैक मार्केटिंग करेगा। तो ये आपको ध्यान रखना सारा का सारा, ठीक है, कहाँ पर pricefloor होता है और कहाँ पर priceceiling होता है। नया कंसेप्ट है तो आपको ये ध्यान रखना है। फिर आता है सिंपल वही कि whydemandcurveslopedownwards, कि demand कर्व का स्लोप डाउनवर्ड क्यों होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं law of diminishing marginal utility के कारण ऐसा होता है। किसके कारण होता है? Law of diminishing marginal utility. ये कंसेप्ट किसने दिया था? ये कंसेप्ट दिया था अल, अल्फ्रेड मार्शल ने। और इसी कंसेप्ट को हम बोलते हैं क्या, गोसन लॉ ऑफ कंजप्शन। ये याद रखना आपको नाम क्या याद रखना है, गोसन लॉ ऑफ कंजप्शन भी बोला जाता है, ये भी ध्यान आपको याद रखना, ठीक है। सेकंड वन क्या होता है, इसलिए demand कर्व क्या होता है, डाउनवर्ड। डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब क्या होता है सर, जैसे जैसे हम गुड्स को कंज्यूम करते चले जाते हैं उसके प्रति हमारी जो यूटिलिटी है, सेटिस्फेक्शन जो है वो क्या है, यूटिलिटी मीन्स सेटिस्फेक्शन आप बोल सकते हो, वो क्या होता है, कम होता चला जाता है, ठीक है। जैसे मान लेगा आपको प्यास लगी है, पहला गिलास पानी का मिलेगा तो आपको ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगा, फिर दूसरा पियोगे तो उससे कम मिलेगा, तीसरा पियोगे तो उससे कम, चौथा पिएगा तो उससे कम, और लास्ट में क्या होगा, जीरो भी हो जाएगा। और ज़्यादा करने से भी क्या होगा, फूड पॉइजनिंग टाइप में यार कुछ भी हेल्थ इश्यूज हो जाएंगे आपके, तो वो भी नेगेटिव भी होते हैं। तो यानी कि इसमें ये माना गया है कि जैसे जैसे हम गुड्स का कंज्यूम करते हैं उसकी यूटिलिटी, उसका सेटिस्फेक्शन पावर क्या होती है, एक कंज्यूमर के लिए कम होती चली जाती है। इसलिए demand कर्व क्या होता है सर, ये डाउनवर्ड होता है, डी डी ऐसे कर देता हूँ, डी डी डाउनवर्ड होता है, कैसे, ठीक है ना। Next one, income effect of the price change. अगर मान लिया किसी कंज्यूमर की रियल इनकम बढ़ती है या घटती है तो उसके कारण भी क्या होता है, अच्छा ये क्या देख रहे हैं वाई demand कर्व स्लोप डाउनवर्ड, इसका मतलब होता है सर कि प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में इनवर्स रिलेशन होना। क्या नहीं होना, इनवर्स रिलेशन क्यों होता है, इनवर्स रिलेशन क्यों होता है, इसी को जस्टिफाई करने के लिए हम ये पॉइंट सामने रख रहे हैं। पहला तो law of diminishing marginal utility ये होता है, दूसरा इनकम, रियल इनकम में चेंज के कारण क्या हो जाता है, प्राइस रियल इनकम में चेंज के कारण क्या होता है, कमोडिटी या क्वांटिटी पर इफेक्ट पड़ता है। रियल इनकम कम हो गई तो क्या होगा, क्वांटिटी कम खरीदेंगे वरना ज़्यादा, ठीक है। फिर आता है substitution effect of price change. Substitution effect क्या होता है, जैसे हमने बात करते हैं टी एंड कॉफ़ी, क्या बात करते हैं, टी एंड कॉफ़ी के रिगार्डिंग बात करते हैं कि अगर एक का प्राइस बढ़ गया, टी का प्राइस मान लिया कि बढ़ गया, टी का प्राइस बढ़ गया तो लोग क्या करेंगे, स्विच कर जाएंगे इसके पास, कॉफ़ी के पास। क्यों? क्योंकि कॉफ़ी का प्राइस तो अब भी वही है, तो इसकी क्वांटिटी बढ़ जाएगी। क्या बढ़ जाएगी इसकी क्वांटिटी, क्वांटिटी बढ़ जाएगी। इनके एक के प्राइस बढ़ने से उसकी खुद की demand तो होगी कम, यहाँ तो यही आएगा, और जबकि उसके दूसरे product की demand क्या हो जाएगी, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी। ऐसा भी इसके कारण होता है। साइज ऑफ द कंज्यूमर, कि कंज्यूमर का साइज ज़्यादा है तो demand ज़्यादा, कंज्यूमर का साइज कम है तो demand कम हो जाएगा। नेक्स्ट वन बात करते हैं डिफरेंट यूज, लाइक मिल्क के डिफरेंट अलग अलग यूजेज होते हैं। मान लिया कि एक जो पर्सन है वो सिर्फ दो ही लीटर दूध लेके जाता था डेली, अब मान लिया क्या किया उसने अपना कंजप्शन बढ़ा दिया, क्या कर दिया, तीन लीटर कर दिया, तो ऑब्वियसली बात है कि एक लीटर तो किसी और व्यक्ति का कम हुआ ना, क्योंकि मिल्क तो क्या है, लिमिटेड है उसकी सप्लाई। तो इसके कारण क्या होता है, उसके डिफरेंट डिफरेंट यूज करने के कारण भी, या हो सकता है कि अगर आपका मान लिया कि मिल्क सस्ता हो गया तो उससे आप क्या कर सकते हो, चाय तो बनाते ही थे, पीने भी लग सकते हो, या फिर पनीर भी बना सकते हो, कुछ भी एक्स वाई जेड, दही जमा सकते हो। तो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। अगर प्राइस बढ़ेगा तो ये कम होगा तो ये सारे काम कर लेंगे, वरना फिर चाय में तो चलता ही है, ठीक है। Utility maximising behaviour of consumer, यानी कि हर कंज्यूमर क्या चाहता है कि उसकी जो यूटिलिटी है वो मैक्सिमम हो। मैक्सिमम कब होगी, जब वो पैसे कम खर्च करेगा और उसको सेटिस्फेक्शन ज़्यादा मिलेगा, तब ऐसा होता है, ठीक है। नेक्स्ट वन आता है प्राइस इफेक्ट, तो है ही है, प्राइस इफेक्ट के कारण भी ऐसा होता है। गोसन लॉ ऑफ कंजप्शन ये मैं पहले बता चुका हूँ। In entry and exit of the buyer, ये साइज ऑफ कंज्यूमर में इंक्लूड हो जाता है। ये सारे के सारे आपको पॉइंट याद रखने हैं, क्योंकि एक बार प्रीवियस ईयर के पेपर में यही पूछा गया था। क्या पूछा गया था कि law of demand को कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, तो ऐसे दस एक पॉइंट दे दिए हैं, फिर नीचे दे दिया गया पहला दूसरा पांचवा सातवां आएगा, ऐसे इस टाइप से। तो ये सारे के सारे आपको क्या करने पड़ेंगे, याद करने पड़ेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आज वाला अपना, हर बार क्वेश्चन आते हैं, कोई भी पेपर उठा के देख लेना चाहिए आप। अब आता है एक्सेप्शन कि इसके क्या अपवाद दे रखे हैं, किसके law of demand, क्योंकि नॉर्मली तो demandcurve डाउनवर्ड होता है, अभी पढ़ के आए, लेकिन अपवाद के टाइम में क्या करेंगे सर, रिवर्स करना पड़ेगा, अपवर्ड करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, अपवर्ड करना पड़ेगा, ठीक है ना। यहाँ से आप बोल सकते हो लेफ्ट टू राइट होता है नॉर्मली, तो क्या होता है यहाँ पर देखो, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड, क्या होता है डाउनवर्ड। ये भी लेफ्ट टू राइट ही है, लेकिन ये क्या है, अपवर्ड है। क्या है ये, अपवर्ड, ये भी ध्यान रखना है ना, इन्हीं शब्दों में उलझा देता है एग्जामिनर। तो इसको क्या बोलते हैं, Exceptionoflawofdemand demand बोल सकते हैं, या एक्सेप्शन ऑफ demand बोल सकते हैं, या पैराडॉक्स ऑफ लॉ demandcurve बोल सकते हैं, या गिफन गुड्स भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले ऐसा कब होता है कि प्राइस के बढ़ने से demand बढ़ जाएगी, यही ना, जैसे मैंने बोला law of demand में तो हम क्या देखेंगे कि प्राइस के बढ़ने से demand कम हो जाएगी और प्राइस के कम होने से demand बढ़ जाएगी, इसी की स्टडी करते हैं। लेकिन यहाँ किसकी स्टडी करेंगे कि सर प्राइस बढ़ा तो demand भी बढ़ गई, प्राइस कम हुआ तो demand भी कम हो गई। इसके बारे में पढ़ते हैं। तो आइए ऐसी कौन कौन से फैक्टर हैं। सबसे पहला आता है आर्टिकल ऑफ डिस्टिंक्स या वेबलन गुड्स। डिस्टिंक्स मतलब विचित्र टाइप की कोई वस्तुएं होती हैं, ठीक है, उनके कारण ऐसा हो सकता है। मान लिया कि ज्वेलरी है, उसके प्राइस बढ़ने पर लोग ज़्यादा खरीदते हैं, क्यों? कहीं फ्यूचर में और ना बढ़ जाए। या फिर कोई ग्रेट आर्टिस्ट है, ठीक है, तो अगर उसने कोई पेंटिंग वगैरह बना दी है तो उसको हाई रेट पे लेते हैं लोग, क्यों? क्योंकि उसने ये मानते हैं भाई इस व्यक्ति ने बनाई है ये। हो सकता है वो पेंटिंग सारी आपके हज़ार दो हज़ार की हो, लेकिन वो करोड़ों में भी बिक जाती है। नेक्स्ट वन आता है फिर इग्नोरेंस। कई बार क्या होता है कि कस्टमर को पता ही नहीं होता कि किसके कारण, कि मान ले कई बार क्या होता है कि लो प्राइस पे लो क्वालिटी का माल खरीद के आ जाता है और हाई प्राइस पे हाई क्वालिटी। क्यों? वो ये मानता है भी जो सस्ती चीज़ है वो क्वालिटी अच्छी नहीं होगी, जो महंगी है उसकी क्वालिटी अच्छी होगी, ऐसा भी इसके कारण हो सकता है, लेकिन ऐसा ज़रूरी तो नहीं ना हर बार। फिर आता है exception of rise in file, अगर फ्यूचर के अंदर प्राइस बढ़ता है, ठीक है, जैसे मैंने बोल दिया कि मान ली कि आप पेट्रोल का रेट है चल रहा सौ रुपये, सरकार बोल दे कि रात <clears throat> बारह बजे से पेट्रोल का रेट हो जाएगा एक सौ बीस रुपये, बोलो अब सौ रुपये भी महंगा है, अब इसी रेट पे एग्जिस्टिंग जो हायर प्राइस था उस पर आप ज़्यादा खरीद लोगे ना, तो यही क्या हो जाएगा, प्राइस के बढ़ने से demand <clears throat> बढ़ जाती है, ये एक्सेप्शन में आ जाता है। इसके बाद आता है नेसेसिटी ऑफ लाइफ, कि लाइफ की जो नेसेसिटी गुड्स होती हैं उनके प्राइस चाहे बढ़े चाहे कम हो, हमें खरीदना ही पड़ता है, उनके ऊपर ये रूल अप्लाई ही नहीं होता। इसके अलावा कोई स्पेसिफिक ब्रांड आप यूज करते हो, ब्रांड नेम कोई भी, मान लिया कि आप जो एडिडास है, पूमा है, सुजुकी, आप बोल सकते हो कि नाइकी है, इनके शूज़ डालते हो, तो उस कंडीशन में चाहे प्राइस बढ़े चाहे ना बढ़े, आप तो इन्हीं को कंपनी का खरीदना है। वॉर और इमरजेंसी के कंडीशन में भी, यानी कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन के अंदर हम क्या करते हैं, चाहे प्राइस बढ़ जाए। अब जैसे यूक्रेन है, यूक्रेन वाले ये थोड़ी देखेंगे कि किसी गुड्स का प्राइस ज़्यादा है या कम है, उनको तो मिल जाए बस खाने को। कंज्यूमर साइकोलॉजी ब्लास या इल्यूजन, कई बार कंज्यूमर को क्या लगता है, <clears throat> consumer ये सोचता है, कई बार क्या करते देखो नॉर्मली तो क्या होता है, प्राइस कम होता है तो demand बढ़नी चाहिए। अब मान ले कि कोई दुकानदार है, उसको लगता है भाई हमें अब जैसे गर्मियाँ आने वाली हैं तो सोचता है कि सर्दियों का माल क्यों ना डिस्काउंट पे निकाल दूँ। वो क्या कर रहे हैं, अपने स्टॉक क्लियरेंस के लिए ऐसा काम कर रहा है ताकि उसका स्टॉक ना बचे। लेकिन लोग क्या सोचेंगे, भैया अभी ये सस्ता दे रहा है, it means ये घटिया क्वालिटी का होगा, इसके कारण भी ऐसा हो सकता है। गिफन गुड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गिफन गुड्स यानी कि इन्फीरियर, घटिया वस्तुओं में भी घटिया वस्तुएं, ठीक है। गिफन गुड्स में और इन्फीरियर गुड्स में डिफरेंस सुन लो क्या होता है। जो गिफन गुड्स होता है ना, जैसे एक बोलते हैं प्राइस इफेक्ट, क्या बोलते हैं, प्राइस इफेक्ट। प्राइस इफेक्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, इनकम इफेक्ट प्लस में सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। तो गिफन गुड्स के अंदर जो है ना, गिफन गुड्स के अंदर <clears throat> इनकम इफेक्ट ज़्यादा होता है सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से, ये आपको ध्यान रखना है। और इन्फीरियर गुड्स के अंदर क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ज़्यादा होता है इनकम इफेक्ट से, ये इन्फीरियर गुड्स के अंदर आता है। आई का मतलब इन्फीरियर, एस का मतलब यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, और ये आपका क्या होता है, इनकम इफेक्ट।
ठीक है, ये पेपर में बहुत बार पूछा जाता है। तो इन्फीरियर गुड्स जो होते हैं ना, उसमें law of demand अप्लाई होता है। हाँ जी, law of demand जो है वो अप्लाई होगा। क्या होगा? अप्लाई होगा। यानी का-, यानी कि इन्फीरियर गुड्स के अंदर demandcurve ऐसे ही बनेगा डाउनवर्ड, लेकिन गिफन गुड्स के अंदर अपवर्ड बनता है। रीजन बस यही है, क्योंकि इसके अंदर इनकम इफेक्ट ज़्यादा होता है सब्स्टिट्यूशन से। याद रह जाएगा ना, यहाँ से भी क्वेश्चन हर बार चांसेस आने के हैं, यानी कि इस लेसन से क्वेश्चन आएगा ही आएगा आपका, श्योर हूँ मैं इस बात का तो। ठीक है, small part of total expenditure, हो सकता है कि आप मान लीजिए करोड़पति हो और आप मान लीजिए सौ रुपये की चीज़ लेनी है, पहले एक वो नब्बे की थी अब सौ की होगी, तो आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपके टोटल खर्चे का वो तो बिल्कुल छोटा सा पार्ट है ना, अब उसका रेट बढ़े कम हो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो हो सकता है कि आप नब्बे से सौ हो गया तब भी खरीद रहे हो, ज़्यादा खरीद रहे हो। चेंज इन फैशन, फैशन में चेंज होने के कारण भी ऐसा होता है। ये भी पॉइंट, जैसे law of demand जो है आप बोल सकते हो कि डाउनवर्ड demandcurve क्यों होता था, उसके पॉइंट पढ़े आपने, वैसे ही इसके भी सारे के सारे पॉइंट याद रखने पड़ेंगे आपको। ठीक है, नेक्स्ट वन आता है typesofdemand, जिसको demanddistinctions भी बोलते हैं। अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग वर्ड यूज किया जाता है, <clears throat> कहीं पर demanddistinctions वर्ड यूज करते हैं, कहीं पर typesofdemand करते हैं। आइए पढ़ते हैं वन बाय वन। पहला आता है एक तो कंज्यूमर demand और एक होती है प्रोड्यूसर demand. कंज्यूमर demand जो फाइनल कंज्यूमर द्वारा कंज्यूम, अ, की जाती है, जिसका मतलब आगे वो सेल नहीं करेगा उस गुड्स को, जबकि प्रोड्यूसर demand वो होती है जिस उस गुड, पहले वाले गुड्स से का यूज करके दूसरी गुड्स बनाएगा, यानी कि उसको फर्दर यूज करेगा। ठीक है, तो कंज्यूमर की demand को डायरेक्ट demand या ऑटोनोमस demand भी बोलते हैं। <clears throat> क्या याद रखना है यहाँ पर कि डायरेक्ट का मतलब ऑटोनोमस demand होता है, ये वर्ड याद रख लेना। ठीक है, और ये ड्राइव demand होती है। अब ड्राइव क्या होती है, डायरेक्ट क्या होती है, ये हम आगे ही पढ़ लेंगे। वैसे आप ये मान लो, जैसे आप क्या करते हो, जैसे कपास है, ठीक है, तो जो खल बनाते हैं, खल और बिनौला बाई प्रोडक्ट हो गया ना इसका, तो इसको बोलते हैं ड्राइव demand. यानी कि एक कोई भी एक गुड्स की demand जब दूसरे गुड्स पर डिपेंड करती है, एक गुड्स की demand जब दूसरे गुड्स पर डिपेंड करती है तो उसको बोलते हैं हम ड्राइव demand. क्या बोलते हैं उसको? ड्राइव demand बोलते हैं। यानी कि अगर मैं बोल दूं कि ए प्रोडक्ट की demand होगी तभी बी प्रोडक्ट की demand होगी, वरना नहीं होगी, इसको क्या बोलेंगे? ड्राइव demand बोलते हैं। ठीक है, और डायरेक्ट demand का मतलब कोई लिंक नहीं है एक प्रोडक्ट का दूसरे प्रोडक्ट से। इसके अलावा बात करते हैं कंज्यूमर जो गुड्स होते हैं वो मार्जिनल यूटिलिटी, यानी कि यूटिलिटी जो वर्ड है वो आपका किसके रिगार्डिंग, मार्जिनल यूटिलिटी कंज्यूमर के रिगार्डिंग, जबकि ये है मार्जिनल प्रोडक्टिविटी वर्ड यूज किया जा सकता है, या रिवेन्यू, ये किसके लिए वर्ड होते हैं? प्रोड्यूसर के लिए होते हैं। ये लेस, लेस फ्लक्चुएट होते हैं क्योंकि कंज्यूमर तो demand करता ही करता है, और ये मोर फ्लक्चुएट होते हैं प्रोड्यूसर demand. ये किसके कुछ पॉइंट थे जो आपको कंसिडर करने हैं।
नेक्स्ट वन आता है सेकंड, फिर नॉन ड्यूरेबल demand और ड्यूरेबल demand के अंदर डिफरेंस बताइए। नॉन ड्यूरेबल कौन, कौन से होते हैं, जिसको पेरिसेबल गुड्स भी बोलते हैं। किसको बोलते हैं? नॉन ड्यूरेबल गुड्स को, जैसे कि वेजिटेबल्स होगी, फल फ्रूट होगी, ये सारे क्या है, पेरिसेबल गुड्स होते हैं, ठीक है। और ड्यूरेबल demand जैसे सोफा, फर्नीचर वगैरह, ये ड्यूरेबल demand होते हैं, ये लंबे टाइम तक चलते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, लेस कॉस्टली होते हैं पेरिसेबल गुड्स, और ये क्या होते हैं, मोर कॉस्टली होते हैं। क्या होते हैं, मोर कॉस्टली होते हैं। इसकी demand जो होती है वो स्टेटिक होती है कि हर कंज्यूमर को लेता है, सब्जी तो खरीदनी ही खरीदनी है। और ये क्या होती है, वेरिएबल होती है भाई, सोफे साफे की demand. नेक्स्ट वन हम बात करते हैं ऑटोनोमस demand. अभी पढ़ के आए थे डायरेक्ट demand जिसको बोलते हैं, ऑटोनोमस या डायरेक्ट demand, और एक ड्राइव demand अभी मैं करवा के भी आया हूँ, ठीक है। तो क्या होती है, स्पॉन्टेनियस, मतलब तुरंत आपने demand कर ली किसी चीज़ की, आपकी जो नीड को सेटिस्फाई करने के लिए वो डायरेक्ट demand हो गई। सारे कंज्यूमर गुड्स जो होते हैं उनकी डायरेक्ट demand होती है, और जो प्रोड्यूसर गुड्स होते हैं उनकी demand ड्राइव demand होती है। क्या होती है, ड्राइव demand होती है। लाइक अगर आप मान लीजिए आपको फिनिश गुड बनाना चाहते हो, फिनिश गुड्स बनाना चाहते हो, उसके लिए जो रॉ मटेरियल चाहिए, तो रॉ मटेरियल की demand क्या कहलाएगी, ड्राइव demand कहलाएगी। क्या कहलाएगी, ड्राइव demand कहलाती है, ठीक है ना। मनी की demand भी ड्राइव demand होती है। इसके बाद हम बात करते हैं आपकी इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल गुड्स और इंडस्ट्रियल demand और फर्म demand हम बोल सकते हैं, जिसको कंपनी demand बोलते हैं। जैसे सभी कारों की demand क्या कहलाती है, इंडस्ट्री demand, और एक पर्टिकुलर कार जैसे मारुति कार की demand क्या कहलाएगी, कंपनी या फिर फर्म demand कहलाती है। सभी कारों की demand, इसका कोई सब्सटीट्यूट्स नहीं होता, जबकि मारुति कार के तो बहुत सारे सब्सटीट्यूट्स होते हैं, आप ऐसे बोल सकते हो। इंडस्ट्री demand लेस इलास्टिक होती है, लेस इलास्टिक को हम ऐसे शो करते हैं, E D less than one. ये मोर इलास्टिक होती है, क्या बोलते हैं, मोर इलास्टिक। कहने का मतलब यहाँ पर प्राइस में चेंज होने से demand पर नाम मात्र का चेंज होता है, और जहाँ पर फेयरली इलास्टिक वर्ड आ जाते हैं वहाँ पर प्राइस में चेंज होने से demand में ज़्यादा चेंज होता है। इलास्टिसिटी का जो लेसन है उसमें से भी क्वेश्चन आते हैं, दो तीन लेसन इंपॉर्टेंट हैं तो वो भी आपको डेप्थ में करवा दिया जाएगा, तो वहाँ से क्वेश्चन इसको ज़्यादा हम सोल्व कर लेंगे। नेक्स्ट वन आता है शॉर्ट टर्म demand और long term demand. Short term demand क्या होती है कि जो आपकी एग्जिस्टिंग demand को सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है। लाइक प्राइस में चेंज होने से आप इमीडिएट क्या कितनी क्वांटिटी को कम करते हो, वो क्या कहलाता है, शॉर्ट टर्म। और लॉन्ग टर्म का मतलब क्या होता है, प्राइस में चेंज होने से शॉर्ट टर्म पे इफेक्ट नहीं पड़ता, बल्कि लॉन्ग टर्म में इफेक्ट पड़ता है, उसको क्या बोलते हैं, लॉन्ग टर्म demand बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसा प्रोडक्ट इनोवेशन इंप्रूवमेंट के कारण ऐसा हो सकता है, नई नई टेक्नोलॉजी के कारण ऐसा हो सकता है, तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। इसके अलावा बात हम करते हैं लॉन्ग टर्म में कंज्यूमर का टेस्ट, फैशन वगैरह चेंज होता है, उसके कारण जो demand पर इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट वन आता है फिर अपना ज्वाइंट demand. अब देखो नाम याद रखना है आपको, ज्वाइंट demand को कॉम्प्लीमेंट्री demand या कंजक्शन demand भी बोलते हैं, ये आपको याद रखना है। जो पहले लिखा गया उसको पहले, तो ज्वाइंट जैसा नाम है कि सर दो गुड्स की ए और बी मान ले दो गुड्स है, इसकी demand एक सिंगल वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए जब हम करें, क्या करेंगे, सिंगल वन। जब एक वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए दो गुड्स का साथ में यूज किया जाता है तो उसको ज्वाइंट demand, कॉम्प्लीमेंट्री demand या कंजक्शन demand बोलते हैं, जैसे पेन और इंक का, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं आप, इसके बाद जो ज्वाइंट demand होती है, भाई एक कमोडिटी की में अगर demand में चेंज हो गया तो दूसरी में ऑटोमेटिक ही हो जाएगा, सेम डायरेक्शन में चेंज होता है। क्या होता है, सेम पेन की demand बढ़ेगी तो इंक की demand भी बढ़ेगी, मोस्टली सेम प्रोपोर्शन में ही बढ़ती है। पेन की demand कम तो इंक की demand भी कम हो जाती है, ठीक है। इसको कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स भी बोलते हैं। फिर आता है आपका कंपोजिट demand. देखो एक तो कंजक्शन, कॉम्प्लीमेंट्री और ज्वाइंट ये अलग है और कंपोजिट demand अलग है। तो लाइक याद रखने के लिए मिल्क की demand को हम कंपोजिट demand बोल सकते हैं, ठीक है। भाई किसी कमोडिटी के एक से ज़्यादा यूजेज होते हैं, डिफरेंट यूजेज होते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम, कंपोजिट demand बोलते हैं। याद रखने के लिए क्या याद रखना है, when commodity is use for multipurpose, जब एक से ज़्यादा पर्पज के लिए आप कमोडिटी का यूज करते हो उसको, यानी कि कमोडिटी एक है, यूज ज़्यादा है। यहाँ पर क्या है, कमोडिटी ज़्यादा है, यूज एक करना है, सिंगल यूज। यहाँ पर क्या है, कमोडिटी एक और यूज ज़्यादा, बस उल्टा है इसका, बिल्कुल कंपोजिट demand हो जाएगा। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे प्राइस demand, इनकम demand और क्रॉस या रिलेटिव demand, एक ही बात है। तो देखिए बात करते हैं प्राइस demand कि प्राइस में चेंज होने के कारण demand में क्या चेंज होता है वो देखना। यहाँ पर क्या होगा, इनकम में चेंज होने के कारण क्वांटिटी डिमांडेड में क्या चेंज होता है। यहाँ क्या करेंगे, यानी कि हम बोलेंगे कि एक गुड्स मान ले कि एक्स गुड्स के, यानी कि टी के मान लेता हूँ यहाँ पर कि टी के प्राइस में चेंज होने के कारण कॉफ़ी की क्वांटिटी डिमांडेड में क्या चेंज होता है, बस ये आपको क्रॉस demand या रिलेटिव demand होते हैं। क्रॉस या जो रिलेटिव demand होते हैं इसके टू टाइप होते हैं, एक होता है सब्सटीट्यूट्स गुड्स, एक होता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। सब्सटीट्यूट्स तो टी और कॉफ़ी, यानी कि ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो पेप्सी और Coca Cola and Coca Cola. Complementary demand क्या बोलते हैं, जो साथ में यूज किए जाते हैं, जैसे अभी हम पढ़ के आए हैं पेन और इंक, ठीक है, और कार और पेट्रोल, ठीक है, या फिर ब्रेड और बटर, आप कुछ भी यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो ये होते हैं, बस सिंपल यही दे रखा सारा का सारा। ये इलास्टिसिटी वाले demand में डेप्थ में दे रखे हैं, वहाँ से कर लेना चाहिए सारा का सारा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, इसके बाद आता है लास्ट वन, टोटल demand और market segment. Total demand refer to total demand of a product, एक प्रोडक्ट की टोटल demand कितनी हुई, और मार्केट सेगमेंट का मतलब उसके एक पार्ट की demand, ठीक है ना, टोटल का एक पार्ट जो होता है उसको मार्केट सेगमेंट बोल सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट वन फिर आता है अपने पास movementindemandcurve and shiftindemandcurve के बारे में। किसके बारे में, movementindemandcurve और shiftindemandcurve, ये याद रखना है।
तो देखिए जो मूवमेंट इन demandcurve है ना, इसको हम प्राइस क्वांटिटी रिलेशनशिप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्राइस क्वांटिटी रिलेशनशिप भी बोलते हैं। और जो चेंज इन demandcurve है ना, इसको नॉन प्राइस क्वांटिटी रिलेशनशिप भी बोलते हैं। ठीक है, नॉन प्राइस क्यों? जैसा पता चल गया कि जैसे हमें क्या पता है कि किसी भी जो demand है ना, मान लीजिए demand ऑफ एक्स गुड्स, इसके फंक्शन कौन-कौन से इफेक्ट करते हैं। मान लिया कि इसका प्राइस खुद की एक्स गुड्स का, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, मान लिया कि एक्स का मतलब टी हो गया तो रिलेटेड में कॉफ़ी आ जाएगा, कंज्यूमर की टेस्ट का, कंज्यूमर के प्रेफरेंस का, कंज्यूमर की एक्सपेक्टेशन का, कंज्यूमर की इनकम का, अदर बहुत सारे फैक्टर इफेक्ट डालते हैं। यानी कि आप ये मानो कि जब प्राइस खुद की गुड्स के प्राइस और उसकी क्वांटिटी के बीच में रिलेशन शो करना हो तो उसको तो बोलते हैं चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड। क्या बोलते हैं? चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड। ठीक है, और अगर इन सब का, इन सब का इफेक्ट इस क्वांटिटी पर पड़ना है, ये चेक करना है, तो उसको बोलते हैं चेंज इन demand. क्या बोलते हैं? चेंज इन demand. ये आपको याद करना है, ठीक है ना। यानी कि इन सब का इफेक्ट जब इस क्वांटिटी पे पड़ता है तो उसको क्या बोलते हैं हम? चेंज इन demand बोलते हैं। और जब सिर्फ प्राइस का इफेक्ट क्वांटिटी पड़ता है उसको क्या बोलते हैं? चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड। देखो एक जगह सिर्फ demand है, एक जगह क्वांटिटी डिमांडेड। तो demand कब होगा? जब सभी नॉन प्राइस क्वांटिटी, यानी कि इन सब का नॉन प्राइस, ठीक है, नॉन प्राइस एंड क्वांटिटी बोल सकते हो आप, इन सब का, ये प्राइस तो ये था खुद के गुड्स का, इन सब का इफेक्ट demand पर पड़ता है तो उसको चेंज इन demand, और प्राइस का इफेक्ट खुद के प्राइस का इफेक्ट खुद की demand पर पड़ता है तो उसको चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड बोलते हैं। बस यही याद करना और इसमें कुछ भी नहीं है। देखो सबसे पहले क्या दे रखा है, सबसे पहले दे रखा है factor responsible for rise and fall. इसमें तो अदर देन प्राइस होता है और इसमें प्राइस के कारण होता है। प्राइस इफेक्ट, इस पर कोई प्राइस इफेक्ट नहीं पड़ता, इस पर प्राइस इफेक्ट पड़ता है और वो भी नेगेटिव होता है। क्या होता है? नेगेटिव। वही बात है कि प्राइस बढ़ने से demand कम, प्राइस कम होने से demand ज़्यादा। शिफ्ट ऑफ demandcurve, इसमें नो प्राइस इफेक्ट होता है, यानी कि demandcurve मान ले कि ये दे रखा अपने, ये पहला अपने दे दिया कि यहाँ सर ये बेसिक अपना हो गया कि मान ले कि दस रुपये पर, ठीक है, और यहाँ पर demand हो गया अपनी सौ रुपये, सौ रुपये कितनी होगी? सौ। अब इसके के अंदर क्या होता है कि अदर फैक्टर के कारण, यानी कि प्राइस को छोड़कर बाकी अदर फैक्टर जो भी है उनके कारण अगर demand बढ़ती है तो इसको बोलेंगे इंक्रीज इन demand. क्या बोलेंगे? इंक्रीज। मान लीजिए कि सौ से होगी यहाँ पर आके दो सौ, अगर हो सकता है कि इनके कारण क्या हो, demand जो है वो कम हो जाए किसी रीजन से, यानी कि हो सकता है सौ की जगह पचास, इसको बोलते हैं डिक्रीज इन demand. तो वही देखो यहाँ पर शेड्यूल टेबल भी दे रखी है, प्राइस तो दस ही रखना है, यहाँ पर प्राइस तो फिक्स ही है ना, ये तो, ये तो क्या प्राइस फिक्स रखना है, क्यों? क्योंकि प्राइस में तो कोई इफेक्ट चेंज हो ही नहीं रहा, उसको तो फिक्स मानना है। तो ये देखो बस सिंपल हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि demandcurve अलग अलग होते हैं, ये ध्यान रखना, एक ही demandcurve नहीं है, एक ही प्राइस लाइन है लेकिन demand अलग अलग है। प्राइस तो एक और demand अनेक, ये ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इस साइड पढ़ते हैं हम। अगर हम बात करें यहाँ पर क्या होता है सर, demand करो, यहाँ पर क्या होता है, demand एक और प्राइस अनेक। Demand मतलब demand करो एक और प्राइस अनेक होते हैं, ठीक है। ये तो डीपी हो गया, क्या हो गया, डीपी हो गया। डीपी कब हो गया सर, प्राइस को देखते हैं तब, बस याद रख लेना। अगर मान लिया कि demand बढ़ती है तो उसको बोलते हैं एक्सपेंशन, एक्सटेंशन नहीं बोलते, ये ध्यान रखना, यह बहुत बार पूछा गया है। क्या बोलते हैं, एक्सपेंशन, एक्सटेंशन नहीं, ठीक है ना। और ये अगर demand कम हो रही है तो उसको बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन, यानी कि हिंदी में बोलते हैं इसको तो बोलते हैं विस्तार, इसको बोलते हैं संकुचन। क्या बोलते हैं, संकुचन। एक ही demand करो पे ऐसा होता है, लेकिन प्राइस देखो, प्राइस अलग अलग है और demand करो एक ही है, ये ध्यान रखना। देखो प्राइस तो क्या क्या अलग अलग, और सिंपल बात है, इनवर्स रिलेशन होता है, अभी पढ़ के आए थे नेगेटिव रिलेशन के बारे में, तो क्या होता है देखो प्राइस कम तो demand ज़्यादा, प्राइस ज़्यादा demand कम, प्राइस ज़्यादा और demand कम, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट वन आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या है, डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand. Demand को कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं या डिसाइड, निर्धारित करते हैं। जैसे अभी हमने पढ़ा, ये क्वांटिटी डिमांडेड होगी, क्या होगी, क्वांटिटी डिमांडेड, और ये फंक्शन, ये प्राइस ऑफ, मान लीजिए कि ये एक्स गुड्स की है तो ये एक्स हो गया, इनकम कंज्यूमर की रिलेटेड का मतलब होता है प्राइस, मान कि वाई गुड्स की हो गया, ठीक है। टेस्ट एक्सपेक्टेशन कंज्यूमर, इनका क्या क्या इफेक्ट पड़ता है, आइए वन बाय वन वो भी हम कर लेते हैं। तो फर्स्ट वन देखो क्या दे रखा है, फर्स्ट वन दे रखा है प्राइस ऑफ ए product और service. भाई प्राइस का क्या इफेक्ट पड़ता है सर, इनवर्स रिलेशन होता है। इनवर्स रिलेशन मतलब सर प्राइस बढ़ेगा तो demand कम होगी, प्राइस बढ़ेगा तो demand क्या होगी, कम, यानी कि ऐसे बोलो, और प्राइस कम तो demand ऐसे, तो ऐसे बन जाएगा डी डी demand करो, ठीक है। यहाँ पर बीस रुपये है तो demand दस, प्राइस दस तो demand बीस, बस सिंपल ही पहले भी कर चुके हैं। ये तो ये खुद का प्राइस हो गया, यानी कि अगर एक्स कॉमोडिटी है तो एक्स का ही प्राइस होगा। तो दूसरे नंबर पे आता है इनकम, इनकम को वाई से डिनोट करते हैं। इनकम का और क्वांटिटी डिमांडेड का रिलेशन जो होता है ये पॉजिटिव होता है, जबकि यहाँ पर क्या था, इन प्राइस का और demand का रिलेशन नेगेटिव था, यहाँ पर इनकम और इसका रिलेशन क्या है, पॉजिटिव। अब इनकम और demand का रिलेशनशिप समझने के लिए हम गुड्स को चार पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। कौन कौन से चार पार्ट वो होते हैं, एक तो असेंशियल या बेसिक कंज्यूमर गुड्स, ठीक है, एक इन्फीरियर, एक नॉर्मल और एक लग्जरी। चारों को पढ़ लेंगे तो वहाँ से हमें पता चल जाएगा इनके प्राइस का और गुड्स का क्या रिलेशन है। तो सबसे पहले एसेंशियल या बेसिक गुड्स, ये वो गुड्स होती हैं जो पूरी सोसाइटी द्वारा यूज की जाती है, लाइक फूड ग्रेन हो गया, अनाज हो गया, ठीक है, साबुन हो गया, ऑयल हो गया, कुकिंग फ्यूल हो गया, ठीक है, या क्लोथ्स हो गया। तो ये क्या होते हैं भाई, एक लिमिट तक, मान ले कि आप गेहूं हो, एक लिमिट तक तो खाओगे। पहले गरीब थे तो एक एक रोटी खा लेते थे, अमीर हो गए तो दो दो चार चार, ऐसा तो नहीं है कि दो सौ चार सौ। ये नहीं बोला कि एक बार इनकम बढ़ने से demand बढ़ती है लेकिन एक लिमिट तक, उसके बाद कांस्टेंट हो जाती है। याद रखना पीछे नहीं मुड़ती, उसके बाद क्या हो जाती है, कांस्टेंट। अगर इसी को मैं बैक कर दूंगा ना तो वो क्या कहलाएगी, वो इन्फीरियर कहला देगी। ये ध्यान रखना, थोड़ा सा छोटा सा माइनर सा ही डिफरेंस है कि क्या होगा, क्या बोलोगे आप सर, इनकम जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी demand बढ़ती जाएगी, लेकिन एक लिमिट तक ही बढ़ेगी, up to a fix limit, और उसके बाद क्या हो जाएगी, वो कांस्टेंट हो जाएगी। कांस्टेंट होगी, बैकवर्ड नहीं होगी, ये ध्यान रखना, मतलब पीछे नहीं मुड़ेगा, ऐसे नहीं मुड़ेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। आइए नेक्स्ट हम करते हैं फिर आगे नॉर्मल demand. ये एसेंशियल वाला समझ में आ गया ना, तो क्या बोलोगे आप कि एसेंशियल में क्या होता है सर, demand और इनकम का रिलेशन पॉजिटिव होता है, लेकिन एक लिमिट के बाद कांस्टेंट हो जाते हैं दोनों। इसके बाद है नॉर्मल demand. नॉर्मल demand में कैसा पॉजिटिव रिलेशन, जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी demand बढ़ती चली जाएगी, जितनी इनकम बढ़ेगी demand, like cloth, vehicle, food वगैरह कुछ भी आ सकती है, ठीक है, बस ये ध्यान रखना। अब आप बोलो क्लोथ सर वहाँ भी आ गए यहाँ भी, वो नेसेसिटी के रिगार्डिंग थे शरीर रखने के लिए, और ये फैशनेबल हो गया भाई मैं तो ये इस ब्रांड के खरीदूंगा, आज इस ब्रांड के खरीदूंगा, मेरे पास वो बोलते हैं ना भाई दो जोड़ी कपड़े सही होते हैं, लेकिन अगर आप, अ, पैसे ज़्यादा खर्च करने तो चाहिए एक दिन का एक ले लो, 365 दिन के 365, वो नॉर्मल गुड्स के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं इन्फीरियर गुड्स, घटिया वस्तु। देखो इसमें भी क्या है कि demand यहाँ तक होगी, अब कांस्टेंट नहीं हुआ, क्या हो गया, पीछे मुड़ गया। कहने का मतलब आपको सिर्फ ये पोर्शन याद रखना है। अब क्या याद रखना है कि सर इनकम बढ़ी और demand क्या होगी, कम होगी, demand क्या होगी, कम होगी, बस ये क्या, इसको क्या बोलते हैं, इन्फीरियर गुड्स, यानी कि नेगेटिव रिलेशन होता है इसमें, ठीक है। लग्जरी गुड्स में वही demand के बढ़ने से, इनकम के बढ़ने से demand बढ़ती चली जाती है, वही आ जाएगा यहाँ पर। याद रखना, देखो प्राइस के टाइम में तो demandcurve डाउनवर्ड होता है और नॉर्मल इनकम के टाइम में demandcurve अपवर्ड होता है, यानी कि प्राइस वाले में नेगेटिव रिलेशन, इनकम वाले में पॉजिटिव रिलेशन, दो ही पॉइंट पढ़ के आए हैं अब तक हम, ठीक है। इनकम को फिर चार पार्ट में डिवाइड करके, चार गुड्स में डिवाइड करके हमने समझा है। नेक्स्ट आता है कंज्यूमर के टेस्ट प्रेफरेंस के रिगार्डिंग हम बात करते हैं। वही है, अगर कंज्यूमर की हैबिट चेंज होगी, मान लीजिए कि आप जो इस कंपनी का, आपकी कोई कंपनी है, आप उसका जो प्रोडक्ट बेच रहे हो, कंज्यूमर अब पसंद नहीं करते तो demand कम, कंज्यूमर अब पसंद करने लगे तो demand ज़्यादा। कंज्यूमर के फैशन वगैरह में चेंज होने के कारण ऐसा होता है भाई, नए फैशनेबल प्रोडक्ट खरीद लेंगे, ओल्ड वाले छोड़ देंगे, ठीक है, इफेक्ट पड़ता है। इसके अलावा प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, वो सब्सटीट्यूशन और कॉम्प्लीमेंट्री हम पढ़ के गए भाई। अगर मान लिया कि टी का प्राइस बढ़ गया, इसकी खुद की demand तो कम होनी है, लाजमी है, लेकिन जो कॉफ़ी के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे ना कस्टमर, क्यों, मान लिया कि सबसे पहले मान लिया कि दोनों का दस दस रुपये प्राइस है एक कप का, अब टी का ने प्राइस बढ़ा दिया 12, तो कॉफ़ी का 10 ही है, तो क्या करेंगे लोग, कॉफ़ी पीने लग जाएंगे। ये सब्सटीट्यूट्स गुड्स होता है, ठीक है। तो सब्सटीट्यूट्स गुड्स में ए और दो बी, दो गुड्स हो गए मान लिया, इनके अंदर आपस में पॉजिटिव रिलेशन होता है, क्या होता है, पॉजिटिव। मैं वर्ड सुना क्या है, सब्सटीट्यूट्स गुड्स में बोल रहा हूं मैं, ठीक है ना, आपस में पॉजिटिव रिलेशन होता है।
नेक्स्ट वन बात करते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। किसके बारे में बात करते हैं? कॉम्प्लीमेंट्री। कॉम्प्लीमेंट्री के अंदर जैसे मैंने बोल दिया पेन और इंक, ठीक है, पेन और इंक, तो इन दोनों के बीच में नेगेटिव रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है? नेगेटिव रिलेशन होता है। किसमें? कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के अंदर। जैसे अगर मैंने बोल दिया पेट्रोल का प्राइस बढ़ गया, पेट्रोल का प्राइस बढ़ गया, तो लोग क्या करेंगे? कार वगैरह खरीदने कम कर देंगे, या आप बोल सकते हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आने लग जाएंगे, बाइक वगैरह छोड़ देंगे, ठीक है। इनके बीच में क्या होता है? नेगेटिव रिलेशन होता है। बहुत बार पूछा गया है। सब्सटीट्यूट्स गुड्स में कैसा रिलेशन आप बोलोगे? पॉजिटिव। कॉम्प्लीमेंट्री में कैसा रिलेशन आप बोलोगे? नेगेटिव। एक्सपेक्टेशन ऑफ कंज्यूमर, आगे हम पढ़ते हैं ई से एक्सपेक्टेशन, कि अगर कंज्यूमर को लगता है फ्यूचर में किसी चीज़ का प्राइस बढ़ेगा तो उसकी demand एग्जिस्टिंग प्राइस पे बढ़ा देगा। कंज्यूमर को लगता है फ्यूचर में किसी चीज़ का प्राइस कम होगा, उसकी demand प्रेजेंट में ही गिरा देगा। जैसे पेट्रोल वाला एग्जांपल, अगर आपको पता है भाई सौ रुपये लीटर है और रात को बारह बजे के बाद में वो अस्सी रुपये लीटर हो जाएगा, तो कोई नहीं खरीदेगा सौ रुपये में फिर। नेक्स्ट वन आता है इफेक्ट ऑफ एडवर्टाइजमेंट, कि सर एडवर्टाइजमेंट का भी इफेक्ट पड़ता है। हाँ जी बिल्कुल, अगर इफेक्टिव एडवर्टाइजमेंट कर रखी है तो आपका प्रोडक्ट की demand बढ़ जाएगी, वरना प्रोडक्ट की demand क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। फिर आता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। अगर मान ले कि पूरी सोसाइटी के अंदर इक्वली पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया गया, क्या किया गया इक्वली, तो demand बढ़ेगी। Demand क्या होगी? बढ़ेगी। और अगर अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, भाई कुछ लोगों के पास पैसा है, तो ऑब्वियसली बात है सर demand भी कुछ लोग करेंगे तो demand क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद आता है ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन। अगर पॉपुलेशन ज़्यादा तो demand ज़्यादा, पॉपुलेशन कम तो demand कम। गवर्नमेंट पॉलिसी, अगर गवर्नमेंट टैक्स ज़्यादा लगाती है तो ऑब्वियसली बात है भाई प्रोड्यूसर प्राइस बढ़ा देगा, जिससे क्या है फिर demand क्या हो जाएगी? कम। अगर कंज्यूमर गवर्नमेंट जो है टैक्स ना लगा के सब्सिडी छूट दे रही इंडस्ट्री को, तो प्राइस क्या क्या हो जाएगी? उनकी कॉस्ट कम हो जाएगी ना प्रोड्यूसर की, तो कॉस्ट वो क्या कर देंगे? प्राइस को कम कर देंगे, जिससे क्या demand बढ़ जाएगी। यानी कि गवर्नमेंट टैक्स लगाएगी तो demand कम होती है, गवर्नमेंट सब्सिडी देती है तो demand बढ़ती है। नेक्स्ट वन आता है फिर क्लाइमेट, क्लाइमेटिक कंडीशन। अब देखो सर्दियों में टी और कॉफ़ी की demand बढ़ती है, गर्मियों में आइसक्रीम और सॉफ्ट ड्रिंक यानी कि पेप्सी कोक की demand बढ़ती है। अब है कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में हम जानने वाले हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट का मतलब होता है ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में अलग-अलग सेट में आए हुए हैं सारे के सारे। तो क्या बोला गया इसमें देखो, कंपोजिट demand किस किसको बोलते हैं, अभी पढ़ के आए हैं सर। कॉमोडिटी एक है, यूज मल्टीपल है, ठीक है ना। एक कॉमोडिटी के एक कॉमोडिटी यानी कि कॉमोडिटी क्या है, एक ही है, और उसके यूज क्या, पर्पज क्या है या मोटिव क्या है, यूज क्या है, मल्टीपल है, ठीक है। गिफन गुड्स अभी पढ़ के आए, गिफन गुड्स क्या था सर, इनकम इफेक्ट ज़्यादा होता है सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से, उसको गिफन गुड, जी I S ऐसे याद रखना, जी आई बस, जी के साथ गिफन के साथ आई आएगा पहले, वो ज़्यादा होता है, ठीक है। ये दो था। नेक्स्ट वन क्या दिया गया है, थर्ड वन पॉइंट अपना, कि demand करो हाई इलास्टिक होता है जब मार्जिनल रेवेन्यू पॉजिटिव होता है। देखो इसको डायग्राम से समझेंगे तब आपको समझ में आएगा। आपको पता है अगर आपने market थोड़ी बहुत पढ़ी हो तो एवरेज रिवेन्यू को ही demandcurve बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एवरेज रिवेन्यू को ही demandcurve बोलते हैं। कब? market जो हम पढ़ेंगे अलग अलग, मैं यहाँ कहाँ बनाऊँ, यहाँ बना देते हैं, देखिए आपकी सुविधा के अनुसार।
देखो demand है ना, demandcurve, इसको market में एवरेज रिवेन्यू बोलते हैं। आपको याद हो तो एवरेज और मार्जिनल का रिलेशन मैं करवाऊंगा आपको नेक्स्ट टॉपिक में, तो ये बोलते हैं मार्जिनल रेवेन्यू। मार्जिनल हमेशा ही ए आर के नीचे होता है, चाहे बढ़े चाहे घटे, ठीक है। तो मान ले कि ये जो एवरेज रिवेन्यू है, अगर मान ले कि इसको मैंने यहाँ बोल दिया अभी ये, तो यहाँ पर क्या है, एवरेज रिवेन्यू या इलास्टिसिटी होती है इक्वल टू वन, अगले लेसन में करेंगे। यहाँ पर इलास्टिसिटी होती है ज़्यादा वन से, और यहाँ पर जो इलास्टिसिटी होती है कम होती है वन से। तो ये क्या कहना चाहता है, ये बोल रहा है कि यहाँ पर अगर है तो मार्जिनल रिवेन्यू क्या होगा, जीरो। यहाँ पर मार्जिनल रिवेन्यू पॉजिटिव, यहाँ पर मार्जिनल रिवेन्यू नेगेटिव, तो इस लाइन से नीचे क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो ये बोल रहा है, देखो क्या बोल रहा है ये अपन, when demand curve relatively high elastic, high elastic का मतलब इसको बोलेंगे हाई इलास्टिक, तो क्या होगा मार्जिनल रिवेन्यू, ये मार्जिनल रिवेन्यू क्या होगा, पॉजिटिव स्लोप, पॉजिटिव। देखो अब ये ऊपर गया ना, इसने बोला हाई इलास्टिक का मतलब तो सर इससे ज़्यादा ये एरिया है। अब अगर यहाँ पर ये इक्वल टू वन होगा तो जीरो होगा, अगर ये वन से ज़्यादा होगा तो क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ये कहना चाहता है यहाँ पर। नेक्स्ट वन क्या दिया गया, नॉन प्राइस क्वांटिटी रिलेशनशिप। अभी पढ़ के आए हैं ना नॉन प्राइस वाला, किसके कारण सर, प्राइस को छोड़कर, तो शिफ्ट वाला होता है ना, इंक्रीज डिक्रीज demand होता है, याद है, ठीक है। Income effect of price greater than substitution effect, यानी कि इनकम इफेक्ट ज़्यादा सब्स्टिट्यूशन से तो क्या कहलाएगा, गिफन गुड, सभी पढ़ के आए हैं। Transitivity and consistency of choice, ordinal ordinal utility approach, ये अगले लेसन में आ जाएगा तो वहाँ करवा देंगे ये पॉइंट, तो ये ध्यान रख लेना, ठीक है। ये क्वेश्चन में आया हुआ था तो वहाँ तो मिक्सअप आएगा, ऐसा तो है नहीं कि एक, एक लेसन से एक ही दे दे, दो तीन लेसनों का मिक्सचर क्वेश्चन भी दे सकता है, क्रॉस मैचिंग में आया हुआ था ये। प्राइस क्वांटिटी रिलेशनशिप, एक्सटेंशन और कॉन्ट्रैक्शन demand, क्यों? क्योंकि सर डीपी हमने बनाया था कि प्राइस में चेंज होने से demand में चेंज होना। फिर आता है contraction, contraction of demand, expansion of demand, अभी पढ़ के आए, देखो ये एक्सटेंशन का यही पॉइंट दे रखा है, इसको प्राइस क्वांटिटी रिलेशनशिप बोलते हैं। demand करो क्या रहता है सर, एक ही रहता है, प्राइस चेंज होता है। इंक्रीज डिक्रीज में सर प्राइस में चेंज नहीं होता, लेकिन demand करो शिफ्ट होता रहता है, अपवर्ड या इंक्रीज या डिक्रीज होता रहता है। लास्ट पॉइंट फिर अपने पास आ गया क्या, फिर क्रॉस मैचिंग के, क्रॉस मैचिंग क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं क्योंकि इसमें पूछता ज़्यादा है। कॉन्ट्रैक्शन ऑफ demand अभी पढ़ के आए थे, लेफ्टवर्ड मूवमेंट याद है, ऐसे किया था demand, अगर ऊपर जाएंगे तो कॉन्ट्रैक्शन, नीचे आएंगे तो एक्सपेंशन, क्या था एक्सपेंशन, याद रखना एक्सटेंशन नहीं था। Leftward movement along with demand करो, अगर इंक्रीज इन demand करो तो rightward shift, increase in demand का बनाए ऐसे, प्राइस सेम रखना है, पहले demand करो ये था, इंक्रीज करना तो यहाँ पर हो जाए, बोलो किस साइड शिफ्ट हुआ सर, राइट, सिंपल है। ज्वाइंट demand अभी पढ़ के आए थे कि जब एक प्लस दो, दो कमोडिटी का किसी एक स्पेसिफिक वांट को, नीड को पूरा करने के लिए ज्वाइंट demand होता है। ज्वाइंट का नाम कॉम्प्लीमेंट्री कंजक्शन demand अभी पढ़ के आए थे। क्रॉस demand क्या है कि एक के प्राइस में चेंज होने से दूसरे के प्राइस में चेंज होना। क्रॉस को रिलेटेड, अ, demand भी बोलते हैं, रिलेटिव demand भी, जिसमें सब्स्टिट्यूशन और कॉम्प्लीमेंट्री दोनों आ जाते हैं, ठीक है। तो ये था आपका कंप्लीट, अ, demand के ऊपर टॉपिक। तो ये टॉपिक आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you all of you.